चलिए कुछ और संख्याओं पर विचार करते हैं। बीस, पैंतीस, पैंतालीस, पचास, साठ। आइए इन्हें पाँच से विभाजित करते हैं। पाँच इन सभी को पूर्ण रूप से विभाजित करता है। अब संख्याओं के अंतिम अंकों को देखिए। वे या तो पाँच हैं या शून्य हैं। इन संख्याओं पर विचार करते हैं। नब्बे, पचास, साठ, सत्तर, चालीस। आइए इन्हें दस से विभाजित करते हैं। दस इन्हें पूर्ण रूप से विभाजित करता है। सभी संख्याएँ जो दस से विभाज्य हैं, वे शून्य पर समाप्त होती हैं। कुछ और संख्याओं पर विचार करते हैं। छियालीस, तिहत्तर, नवासी, बहत्तर, इक्यावन। ये संख्याएँ न तो पाँच से विभाज्य हैं और न ही दस से। इनमें से कोई भी पाँच या शून्य पर समाप्त नहीं होती है। अतः हम कह सकते हैं कि यदि एक संख्या के अंतिम अंक पाँच हों या शून्य हो, तब वह संख्या पाँच से विभाज्य होती है। और यदि एक संख्या का अंतिम अंक शून्य है, तब वह संख्या दस से विभाजित होती है। चलिए अब कुछ और संख्याओं पर विचार किया जाए। नौ हज़ार तीन सौ तिरासी, सात हज़ार नौ सौ छियासी, आठ हज़ार तीन सौ बयासी। दाएँ से शुरू करते हुए विषम और सम स्थानों पर स्थित अंकों को अलग-अलग जोड़िए। योगफलों के बीच का अंतर या तो शून्य होगा या ग्यारह होगा, जो कि दोनों ग्यारह से विभाज्य हैं। कुछ और संख्याओं पर विचार करते हैं। चार हज़ार दो सौ इकतीस, पाँच हज़ार चार सौ छियासठ। योगफल का अंतर चार और एक है, जो कि ग्यारह से विभाज्य नहीं है। अब संख्या सोलह पर विचार करते हैं। आठ सोलह को पूर्ण रूप से विभाजित करता है। आठ, दो और चार के गुणनखंड भी सोलह को पूर्ण रूप से विभाजित करते हैं। अतः हम कह सकते हैं, यदि एक संख्या दूसरी संख्या को पूर्णतया विभाजित करती है, तब इसके सभी गुणनखंड संख्या को भी पूर्णतया विभाजित करते हैं।
अब संख्या चौरासी पर विचार करते हैं। सह अभाज्य संख्याएँ छह और सात चौरासी को पूर्ण रूप से विभाजित करती हैं। उनका गुणनफल बयालीस भी चौरासी को पूर्ण रूप से विभाजित करता है। अतः यदि दो सह अभाज्य संख्याएँ एक दूसरी संख्या को पूर्ण रूप से विभाजित करती हैं, तब उनका गुणनफल भी संख्या को पूर्ण रूप से विभाजित करता है। संख्याओं 45 और चौवन पर विचार करते हैं। नौ दोनों को पूर्ण रूप से विभाजित करता है। 45 और चौवन के योगफल पर विचार करते हैं, जो कि निन्यानवे है। नौ निन्यानवे को भी पूर्ण रूप से विभाजित करता है। अतः ये सत्य है कि यदि एक संख्या दो संख्याओं को पूर्णतया विभाजित करती है, तब ये उनके योगफल को भी पूर्णतया विभाजित करती है। अब संख्याओं 24 और चौसठ पर विचार करते हैं। आठ दोनों को पूर्ण रूप से विभाजित करता है। चौसठ और 24 के व्यवकलन पर विचार करते हैं, जो कि 40 है। आठ चालीस को भी पूर्ण रूप से विभाजित करता है। अतः यदि एक संख्या दो संख्याओं को पूर्णतया विभाजित करती है, तब ये उनके व्यवकलन को भी पूर्णतया विभाजित करती है।